आज की ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम Traffic के बारे में बात करने वाले हैं कि Traffic क्या होता है, कहाँ से आता है, Paid Traffic क्या होता है, Organic Traffic क्या होता है, सर्च Traffic क्या होता है, तो इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि Traffic होता क्या है। Traffic मतलब नंबर ऑफ पीपल। जैसा कि हम बोलते हैं ना कि रोड पर Traffic ज़्यादा है, रोड पर Traffic कम है, तो नंबर ऑफ पीपल। इसी तरीके से आपकी वेबसाइट पर कितने नंबर ऑफ पीपल विजिट कर रहे हैं, देख रहे हैं, यूज कर रहे हैं, उसे हम Traffic कहते हैं। वो उस वेबसाइट के लिए वेब Traffic, इंटरनेट Traffic या फिर ऑनलाइन Traffic कहलाता है। फॉर एग्जांपल onpassive.com, onpassive.com पर जितने भी पर्सन विजिट करते हैं, देखते हैं, यूज करते हैं, तो onpassive.com official website के लिए वो Traffic कहलाते हैं। और वही Traffic जो लोग विजिट कर रहे हैं उसमें से जो पर्सन इकोसिस्टम में रजिस्टर करता है तो वही Traffic यूज़र में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब वो इकोसिस्टम यूज़र कहलाता है। तो अब हम ये समझते हैं कि Traffic कहाँ से आता है। पहला सोर्स है डायरेक्ट। जिनको onpassive के बारे में पता है वो क्या करेंगे, गूगल ब्राउजर पर जाएंगे, onpassive.com लिखकर सर्च करेंगे, ऑफिशियल वेबसाइट उनके सामने आ जाएगा। इस तरीके से वो डायरेक्ट onpassive.com पर पहुंच जाएंगे। इसे हम कहते हैं डायरेक्ट Traffic. नेक्स्ट सोर्स है रेफरल Traffic. रेफरल Traffic वो होता है जिसके लिए रेफर किया गया हो। फॉर एग्जांपल मैंने आपको onpassive के बारे में बताया और onpassive.com का लिंक मैंने आपको सेंड किया, उस लिंक पर आपने क्लिक किया, लिंक पर क्लिक करके आप onpassive.com official website पर पहुंचे, तो इसे हम कहेंगे रेफरल Traffic. जैसे कि अगर हमें किसी को इकोसिस्टम में रजिस्टर करवाना होता है, उसके लिए हम अपना एफिलिएट लिंक सेंड करते हैं, उस पर क्लिक करके वो अपना इकोसिस्टम में रजिस्ट्रेशन करता है, राइट। तो इसी प्रकार से रेफरल Traffic होता है कि किसी ने आपको बताया और उस वेबसाइट को विजिट करने के लिए आपको किसी ने लिंक सेंड किया, लिंक पर क्लिक करके आप ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच गए, तो आप यहां पर रेफरल Traffic कहलाएंगे। नेक्स्ट सोर्स है सोशल Traffic. सोशल Traffic का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? सोशल पेजेस, यानी कि सोशल मीडिया पेजेस, जैसे कि onpassive का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल हो गया, ऑफिशियल फेसबुक पेज हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया। तो जितने भी पर्सन onpassive के सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू विजिट करेंगे onpassive.com official website को, वो सोशल Traffic कहलाएंगे। नेक्स्ट है सर्च Traffic. सर्च Traffic का मतलब क्या है? जो सर्च इंजन के थ्रू आते हो, जैसे कि गूगल, आप सभी जानते हैं गूगल एक सर्च इंजन है। तो गूगल ब्राउज़र पर अगर कोई पर्सन कुछ सर्च कर रहा है, उसके ज़रिए अगर वो onpassive.com official website पर आता है तो उसे हम बोलेंगे search Traffic. And search Traffic में दो प्रकार का Traffic होता है, पहला Organic Traffic, दूसरा होता है Paid Traffic. Organic Traffic को समझने के लिए हम एक यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको एक अच्छा सा एंड्रॉयड फ़ोन चाहिए और आप गूगल पर जाते हैं, वहाँ पर सर्च करते हैं Best Vivo mobile under thirty thousand. जब आप सर्च करेंगे तो इसका रिजल्ट, सर्च रिजल्ट आपके सामने आएगा। आप सभी जानते हैं क्या आएगा, वहाँ पर अमेजोन वेबसाइट का लिंक आएगा, फ्लिपकार्ट का लिंक आएगा और भी वेबसाइट के वहाँ पे लिंक आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल आपको अमेजोन डॉट कॉम से परचेज करना है तो आप उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगा, मतलब पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहाँ पर आप सभी चीज़ों को चेक कर सकते हैं, समझ सकते हैं एंड आप अपनी चॉइस के अनुसार एंड्रॉयड फ़ोन को परचेज कर सकते हैं। इसे हम कहते हैं फ्रेंड्स Organic Traffic. ये सर्च Traffic के अंतर्गत आता है क्योंकि इसके लिए आप गूगल ब्राउज़र पर जाते हैं, वहाँ पर आप सर्च करते हैं, आपके सामने वेबसाइट का लिंक आता है, वहाँ पर आप खुद क्लिक करते हैं, क्लिक करके आप खुद ही वेबसाइट पर आते हैं। तो इसे हम कहते हैं Organic Traffic, राइट। और यहाँ पर आने के बाद आपको जो फ़ोन अच्छा लगता है उस फ़ोन को आप परचेज करते हैं तो वही Organic Traffic सेल्स के रूप में कन्वर्ट हो जाती है। एंड सर्च Traffic में दूसरा Paid Traffic भी आता है। Paid Traffic क्या होता है फ्रेंड्स? फॉर एग्जांपल आप गूगल ब्राउज़र पर जाते हैं, वहां पर आप सर्च करते हैं best Vivo mobile under thirty thousand, तो सर्च रिजल्ट आपके सामने आता है। जिस प्रकार से वहां पर अमेजोन का लिंक आएगा, फ्लिपकार्ट का और भी वेबसाइट के लिंक वहां पर आ जाएंगे। सबसे ऊपर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, वहां पर आपको कुछ एड्स भी दिखाई देंगे और अगर आप उस पर क्लिक करके वेबसाइट पर जाते हैं और परचेज करते हैं तो उससे हम कहेंगे Paid Traffic. और Paid Traffic प्रोवाइड करने के लिए या प्राप्त करने के लिए यहाँ पर ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म के सर्विसेज को यूज़ करना होता है। और इस समय गूगल एड्स यानी कि गूगल एडवर्ड जो एक प्लेटफॉर्म है, सर्विस प्रोवाइड करता है Paid Traffic का, इस समय काफ़ी ज़्यादा फेमस है। लोग इसके ज़रिए गूगल एड्स रन करते हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर आप अनपेड सोर्सेज से Traffic प्राप्त करते हैं तो उससे हम Organic Traffic बोलते हैं। अगर आप वहीं पर पेड सोर्सेज से Traffic प्राप्त करते हैं तो उसे हम Paid Traffic बोलते हैं। बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। तो Paid Traffic के बारे में मैंने आपको वो इन्फॉर्मेशन दिया है जिसके बारे में मुझे अच्छे से पता है, लेकिन आने वाले टाइम में आप सभी जानते हैं कि onpassive में डोमेन एंड Traffic पैकेजेस यानी कि Paid Traffic का ऑप्शन उपलब्ध होगा आने वाले टाइम में। तो onpassive वहां पर कौन सा स्ट्रेटजी यूज करेगी, किस प्रकार का रहेगा Paid Traffic, Traffic पैकेजेस, उसके बारे में मुझे कोई भी जानकारी नहीं है फ्रेंड्स। इस वीडियो में मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल दिया है ये समझने के लिए कि Paid Traffic होता क्या है, ये समझने के लिए मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल दिया ताकि आप आसानी से समझ सके। आने वाले टाइम में जब onpassive में डोमेन उपलब्ध होगा, Paid Traffic यानी कि Traffic पैकेजेस उपलब्ध होंगे, तो उसके बारे में हम सभी को कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। लास्ट में हम Targeted Traffic के बारे में समझ लेते हैं। Targeted Traffic या फिर टारगेटेड ऑडियंस वो लोग हैं जिसमें से मैक्सिमम लोग आपके प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को परचेज करते हैं, उसे हम Targeted Traffic या फिर टारगेटेड ऑडियंस कहते हैं फ्रेंड्स। और Targeted Traffic प्राप्त करने के लिए हम टारगेटेड कीवर्ड्स का यूज करते हैं या फिर पेड एडवर्टाइजमेंट के थ्रू टारगेटेड ऑडियंस को हम टारगेट करते हैं।
Targeted traffic की वजह से कन्वर्जन रेट ज़्यादा होता है, मतलब सेल्स ज़्यादा जनरेट होता है और सेल ज़्यादा जनरेट होने का मतलब आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि प्रॉफिट भी यहाँ पर ज़्यादा ही जनरेट होगा। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।